नमस्कार साथियों, ALPHA TOBETACLASSES में आप सभी का स्वागत है। और इसमें साथियों हम जितने भी पिछले वीक में इंपॉर्टेंट हैपनिंग्स हुई हैं उनको एक सिंगल वीडियो में कंपाइल करके आपके सामने ला रहे हैं। ये हमारा चौथा वीक होगा। ऐसे पिछले दो वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करा चुका हूँ, थर्ड वीक और सेकंड वीक के। ठीक है, फर्स्ट वीक के आपको कंपाइलेशन मिलेंगे, जो मंथली Current Affairs वीडियो आएगा ना हमारा, उसमें मैं आपको फर्स्ट वीक के Current Affairs कंपाइल करके एक सिंगल वीडियो में प्रोवाइड करा दूंगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, ये कुछ इन्फॉर्मेशन है मेरे बारे में जिसको आप यहाँ देख सकते हैं। और आप, और यदि आप इसका PDF चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारे Telegram channel AlphatobetaClasses को ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है उसको आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। डेली क्विजेस के लिए, daily current affair quiz, GS quiz और इंग्लिश क्विज के लिए आप हमारा quiz channel A to B quiz को फॉलो कर सकते हैं। और आप हमें Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं at the rate AlphatobetaClasses। तो आइए बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन पे। बट उससे पहले साथियों, इस वीक में आपकी दो इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं। पहला तो था पद्मा अवार्ड्स, हमारे प्रेसिडेंट साहब ने पद्मा अवार्ड्स दिए हैं, तो उस पर मैं एक सेपरेट क्विज जो है वो आपके लिए लाया हूँ, जिसमें हमने 16 क्वेश्चंस जो हैं डिस्कस किए हैं। और इसमें मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हुए पद्म विभूषण, भारत रत्न और पद्मश्री और पद्म भूषण में से साथियों केवल फेमस पर्सनैलिटी, अगर कोई जैसे कोई सिंगर है या कोई क्लासिकल डांसर वगैरह, अगर कोई क्लासिकल डांसर को वो अवार्ड मिला है या कोई एक्टर, फेमस एक्टर को वो अवार्ड मिला है, तो वो फेमस पर्सनैलिटी आपको याद करनी है। बाकी इसमें 5 अवार्ड मिले हैं वो आपको पता होना चाहिए। भारत रत्न जो है इसमें एक बंदे को मिला है, अ, कर्पूरी ठाकुर करके, जो कि फॉर्मर सीएम थे आपके बिहार के, तो ये नाम आपको याद रखना है। तो इस क्विज में मैंने ये टोटल जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं यहाँ से वो मैंने सब इसमें लिए हैं। और एक था साथियों आपका राम मंदिर, ठीक है, 22 जनवरी को इवेंट हुआ था, तो इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो मैंने इस पर्टिकुलर क्विज में कंडक्ट करा है। तो क्विज के लिए आप हमारा हैंडल at the rate A to B quiz को ज्वाइन करके इसको अटेम्प्ट कर सकते हो एनी नंबर ऑफ टाइम्स। ठीक है साथियों, अब बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन को देखो, क्वेश्चन में पूछा जा रहा है who has become the new director general of SSB, Sashastra Seema Bal. तो सशस्त्र सीमा बल के आपके नए डायरेक्टर जनरल कौन बने? तो यहाँ के नए डीजी बने आपके दलजीत सिंह चौधरी। सी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। इसी के साथ मैं आपको दो तीन चीज़ें और बताता हूँ। जो आपका एसएसबी है, ये एसएसबी कौन से बॉर्डर को गार्ड करता है? तो साथियों ये आपका इंडो नेपाल और इंडो भूटान बॉर्डर को गार्ड करता है। साथियों बात कर लेते हैं कि ये जो एसएसबी है इसको बोलते क्या है। तो इस इन और इन जैसी फोर्सेस को बोलते हैं CAPF, centrally armed police force. अब ये कौन सी फोर्स होती है? ये ना तो टोटली आर्मी होती है और ना ही टोटली पुलिस होती है।
ठीक है, मतलब इन दोनों के बीच में फंक्शन करती हैं, मतलब दोनों का काम करती हैं। आर्मी की तरह कैसे काम करती हैं, तो जैसे आपने देखा होगा जब ये बॉर्डर गार्डिंग कर रही होती हैं तब ये आर्मी की तरह काम करती हैं, और जब इनको स्टेट सर्विसेज में डिप्लॉय कराया जाता है तब ये एज अ पुलिस काम कर रही होती हैं, तो इसलिए इनको बोला जाता है सेंट्रली आर्म्ड पुलिस फोर्स। और टोटल इंडिया में सात सी ए पी एफ हैं। पहली I T B P, I T B P, I T B P, Indo Tibetan border police force. उसके बाद सी आर पी एफ जो कि भारत की सबसे लार्जेस्ट पैरामिलिट्री फोर्स है in terms of personnel employed. C R P F के बाद साथियों आपकी आती है C I S F, central industrial security force. उसके बाद आपकी B S F, border security force, उसके बाद सशस्त्र सीमा बल, उसके बाद असम राइफल्स, और एक फोर्स और होती है जिसका नाम आपको पता होगा S P G, special protection group, जो कि आपके प्राइम मिनिस्टर और उनके क्लोज रिलेटिव को सिक्योरिटी कवर प्रोवाइड कराती है। ठीक है, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को भी सिक्योरिटी कवर प्रोवाइड करती है। अब साथियों देखो, इसमें जो I T B P के जो डीजी बने हैं ये भी हाल फिलहाल में ही बने थे, इनका नाम है राहुल रसगोत्रा। सी आर पी एफ के जो हैं ये इनके डीजी थोड़े इंपॉर्टेंट हैं, किस रीज़न से, तो अभी पार्लियामेंट में जो सिक्योरिटी ब्रीच हुआ था उसकी कमेटी को जिसने हेड किया था ना वो यही थे, उनका नाम है अनीश दयाल सिंह। तो याद रखना है अनीश दयाल सिंह जो हैं ये आपके सी आर पी एफ के डीजी हैं। सी I S F के डीजी ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इनकी पहली वुमेन डीजी चुनी गई है हाल फिलहाल में, उनका नाम है नीना सिंह, दिसंबर में चुनी गई थी। बी एस एफ के जो आपके डीजी हैं ये पुराने हैं, इनका नाम है नितिन अग्रवाल। एस एस बी के मैं बता चुका हूँ, ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। I T B P आपका इंडो चाइना को गार्ड गार्ड करती है, सी आर पी एफ आपका जम्मू कश्मीर और जो स्टेट में सर्विसेज प्रोवाइड करनी होती है वहाँ पर भी इसको डिप्लॉय किया जाता है। सी I S F आपकी क्रिटिकल जितनी भी इंडस्ट्रियल एस्टेब्लिशमेंट्स हैं, मेट्रो सिटीज़ हैं, वहाँ पर इनको गार्ड कराया जाता है। और कुछ आपके प्राइवेट सर्विसेज भी ये लोग प्रोवाइड कराते हैं, जैसे विप्रो और जैसे अडानी वगैरह के वहाँ पर भी ये कई पोर्ट्स पे इनको लगाया जाता है। बी एस एफ जो है साथियों आपकी, बी एस एफ आपकी इंडो बांग्लादेश और इंडो पाकिस्तान बॉर्डर को गार्ड करती है, एस एस बी में बता चुका हूँ आपको। Assam rifle mainly north east में लगाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, और एक नाम और मैं इसमें बताना भूल गया आपको, इंद्रमणि पांडे जो हैं ये हाल फिलहाल में सेक्रेटरी जनरल बने किसके, बिम्स्टेक के। बिम्स्टेक की फुल फॉर्म आपको पता होगी, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic corporation. इसके हेडक्वार्टर कहाँ है, ढाका में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, इस क्वेश्चन को देखो, which which has become the second state in India to launch a caste census. तो कास्ट सेंसस को लॉन्च करने वाला सेकंड स्टेट कौन बना है? सेकंड स्टेट को जानने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि फर्स्ट स्टेट कौन सा था। तो भाई पहला स्टेट जो था वो था बिहार, और दूसरा स्टेट जो बना है कास्ट कास्ट सेंसस को लॉन्च करने वाला वो बना है साथियों आपका आंध्र प्रदेश, जहां पर जे आर रेड्डी की सरकार है, जगमोहन रेड्डी। और यहाँ के साथियों जो गवर्नर हैं वो कौन है, वो हैं अब्दुल नज़ीर।
अब साथियों छत्तीसगढ़ जो है ना, ये पिछले हफ्ते न्यूज़ में था क्योंकि यहाँ की सरकार ने एक, एक योजना स्टार्ट की थी जिसका नाम था, इसका नाम था राम लल्ला दर्शन स्कीम। यहाँ पर क्या था, इस स्कीम के तहत एक फिक्स्ड नंबर में लोगों को जो है अयोध्या लेके जाया जाएगा और उन वहाँ पर जो राम मंदिर है उनके दर्शन जो है कराए जाएंगे। आगे बढ़ेंगे, इस क्वेश्चन को देखो, Khelo India youth game 2024 have been started in which state. तो भाई खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो है ना, ये तमिलनाडु में स्टार्ट हुए हैं अभी। और साथियों एक गेम्स पिछले हफ्ते न्यूज़ में थे जो थे बीच गेम्स, बीच गेम्स, और ये पहली बार इंडिया में आयोजित किए गए हैं। तो बीच गेम्स 2024 होस्ट किस स्टेट ने किए, तो ये किए दमन एंड दीव, और हुए कहाँ ये, दीव में। ये जो यूनियन टेरिटरी थी इनको मर्ज कर दिया गया था और प्रॉपर आज जो प्रेजेंट डे में इसका नाम है वो है Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli. ठीक है, ये नाम आपको पता होना चाहिए। 2020 में इनको मर्ज कर दिया गया था। दीव में ये हुए, इनके रिजल्ट भी आ चुके हैं। इसमें एमपी ने टॉप किया है, मध्य प्रदेश ने। ठीक है, और एक नासिक में आपका नेशनल यूथ फेस्टिवल हुआ है, वो भी आपको पता होना चाहिए, नेशनल यूथ फेस्टिवल। और हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो हैं, यूथ अफेयर्स और स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो हैं वो कौन है, अनुराग ठाकुर जी, अनुराग ठाकुर। आगे बढ़ेंगे, इस क्वेश्चन को देखो, which country has been declared malaria free by W H O. हाल फिलहाल में मलेरिया फ्री किसको, किस कंट्री को घोषित किया है डब्ल्यू एच ओ ने? डब्ल्यू एच ओ है आपकी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। और साथियों इसके जो हेड हैं उनका नाम आपको मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना है, इनके हेड कौन है। हेडक्वार्टर है इसका जेनेवा में। और जिस कंट्री को अभी मलेरिया फ्री डिक्लेयर किया गया उस कंट्री का नाम है कैप वर्दे। तो कैप वर्दे ये अफ्रीकन कंट्री है साथियों आपकी। और यहाँ की जो कैपिटल है ना साथियों, वो नाम आपको याद रखना है प्रायोर, प्रायोर यहाँ की कैपिटल है। और एस क्यू दो, एस क्यू दो इसकी करेंसी। ठीक है, भूटान के अभी हाल फिलहाल में पीएम चुने गए थे। ठीक है, उनका नाम आपको याद रखना है शेरिंग तोबगे। जापान पिछले हफ्ते न्यूज़ में था। एक तो इसमें साथियों कुछ दो तीन हफ्ते पहले सुनामी आई थी। दूसरी बात, अभी पिछले हफ्ते की न्यूज़ है कि इसने फिफ्थ कंट्री ये बन चुका है जो कि लैंड हुआ है कहाँ पर, मून पर। Fifth country after US, Russia, China, India और फिफ्थ जापान। और इंडिया के बारे में बताता हूँ, चंद्रयान थ्री मिशन के साथ इंडिया फर्स्ट कंट्री बना है जो कि साउथ पोल पर लैंड हुआ है। ठीक है, साउथ पोल पर इंडिया फर्स्ट कंट्री है। ओवरऑल अगर आप लैंड होने की बात करो मून पर तो उसमें इंडिया फोर्थ प्लेस पर है। मलेरिया के बारे में डिस्कस कर लेते हैं आप साथियों। मलेरिया जो है ये आपका, ये मलेरिया एक तरीके की पैरासाइटिक डिजीजेज है।
और इसका वेक्टर कौन सा है? इसका वेक्टर का नाम आपसे पूछा जाता है एग्जाम में। इसका वेक्टर है एनोफेलिस मॉस्किटो, ठीक है, फीमेल एनोफेलिस बोल सकते हो, फीमेल एनोफेलिस मॉस्किटो। और एक नाम और आप पढ़ते होगे डेंगी। ये जो डेंगी है ये साथियों एक वायरस बोर्न डिजीज है और ये होती है एडिस एजिप्टी मॉस्किटो से। चिकनगुनिया भी इसी मॉस्किटो से होता है। और एक क्यूलेक्स मॉस्किटो होता है, क्यूलेक्स मॉस्किटो जो है ये फैलाता है जापानीज, जापानीज एनसेफेलाइटिस इस बीमारी को। तो ये तीन नाम आपको याद रखने। आगे बढ़ेंगे, इस क्वेश्चन को देखो। Indian women hockey team has failed to qualify for which Olympics? तो अभी हाल फिलहाल में ये जापान से आ रहे हैं एक जीरो के स्कोर से, और ये डिस्क्वालीफाई कर गए हैं पेरिस ओलंपिक्स के लिए, ठीक है। तो पेरिंग, पेरिस ओलंपिक्स में अब ये पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। और साथियों आपको ये पता होना चाहिए जो लॉस एंजलिस में ओलंपिक्स हो रहे हैं ये 2028 में होंगे और 2032 में ही होंगे ब्रिस्बेन में, ठीक है। ये नाम आप, ये मैंने वैसे ही डाल दिया था 2042, बट 2032 तक के जो वेन्यू हैं वो डिसाइड हो चुके हैं। 2032 में ये ब्रिस्बेन में होंगे। और ये कंडक्ट कौन कराता है? तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, जिसका गठन हुआ था अट्ठारह सौ चौरानवे। और इसके जो साथियों आपके हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पर हैं? हेडक्वार्टर हैं इसके ल्यूजेन, स्विट्जरलैंड में। और आपने देखा होगा जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी होती है उसमें आपको पांच रिंग्स दिखाई जाती हैं, ठीक है, एक दूसरे में इंटरसेक्ट होती हुई। वो जो पांच रिंग्स होती हैं वो पांच कॉन्टिनेंट को बताती हैं, ठीक है। वो पांच कॉन्टिनेंट कौन से हैं? अमेरिकाज, इसमें दोनों अमेरिका आ गए, अफ्रीका, यूरोप, एशिया और ओशेनिया। ओशेनिया में आपकी ऑस्ट्रेलिया वगैरह वो सब बाकी आ गया। आगे बढ़ेंगे, इस क्वेश्चन को देखो, द स्टेडफास्ट डिफेंडर 2024, ये एक एक्सरसाइज का नाम है। तो ये वॉर एक्सरसाइज जो है अभी किसने कंडक्ट कराई है? तो ये कंडक्ट कराई है नाटो ने। और नाटो ने क्यों कंडक्ट कराई है ये? नाटो ने ये इसलिए कंडक्ट कराई है साथियों ताकि जो जिसका नाम है रशिया, उसके खिलाफ जो इसकी यूरोपियन पावर्स है ना, जो भी जितने इसके यूरोपियन एलाइज हैं, वो एक साथ मिलके सिनर्जी में इन फ्यूचर अगर कोई अटैक होता है तो उसके खिलाफ रिटेलिएट कर पाए, ठीक है। तो ये कंडक्ट कराई है यूरोप में ये एक्सरसाइज स्टेडफास्ट डिफेंडर 2024। अब नाटो के बारे में दो चार फैक्ट जान लो। नाटो की एस्टेब्लिशमेंट कहाँ हुई थी? तो ब्रुसेल्स में इसके हेडक्वार्टर हैं और इसकी स्थापना हुई थी साथियों उन्नीस सौ उनचास में, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। और इनका मोटो क्या है? इनका मोटो है यू अटैक वन, तो यू इसको कंसिडर क्या किया जाएगा? यू अटैक ऑल। ऑल मतलब ऑल ऑफ अस, जो नाटो के सभी मेंबर्स हैं। अगर आप एक को अटैक करोगे तो आपने इसका मतलब ये निकाला जाएगा कि आपने सभी को अटैक किया है। और अभी 2023 में भी ये Current affairs में था क्योंकि इसका एक लास्ट मेंबर जो जुड़-, जुड़ा है इसमें उसका नाम है फिनलैंड, फिनलैंड। और हाल फिलहाल में इसमें स्वीडन भी जुड़ने वाला है।
जिस पर काफ़ी वाद विवाद चल रहा है रशिया और इसके बीच में, यूएस के बीच में। आगे बढ़ेंगे, इस क्वेश्चन को देखो, Indian Immunologicals has launch a vaccine, अभी वैक्सीन लॉन्च की है, नाम है उसका हैवी शोर। तो ये किस डिजीज़ के लिए लॉन्च की है? तो आपको याद रखना है H four heavy sore and H four hepatitis. तो हेपेटाइटिस ए के लिए, ठीक है, एच ए से आप याद रखेंगे हेपेटाइटिस कौन सा, ए। इसकी पांच कैटेगरी होती है हेपेटाइटिस की, ए से लेके ई तक, ठीक है। तो ये जो लॉन्च किया गया है ये हेपेटाइटिस ए के अगेंस्ट लॉन्च की गई है, ये हैवी शोर नाम की वैक्सीन। और ये एक तरीके का वायरस बॉर्न डिजीज़ है और ये काफ़ी कंटिग्यूअस है, मतलब स्प्रेड होता है। और ये फैलता कैसे है? ये फैलता है जब आप किसी कंटामिनेटेड फूड के टच में आ जाते हो ना, फूड हुआ या कोई ब्लड हुआ, उसके टच में जब आ जाते हो तब आपसे, तब आपको ये जो है बीमारी लग जाती है। और इसी के साथ आपको ये पता होना चाहिए इस बीमारी में होता क्या है, तो लीवर पे इन्फ्लेमेशन हो जाता है, सूजन आ जाती है, ठीक है, लीवर इन्फ्लेमेटेड हो जाता है इस केस में। और हम वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे, ये भी आपको पता होना चाहिए, ये कब सेलिब्रेट करते हैं, तो 28 जुलाई को हम ये सेलिब्रेट करते हैं, वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे। लीवर के बारे में एक फैक्ट और बताता हूँ, लीवर आपका लार्जेस्ट ग्लैंड है ह्यूमन बॉडी का। आगे बढ़ेंगे, इस क्वेश्चन को देखो, which Republic Day is India celebrating in 2024? तो 2024 में हम बना रहे हैं पिचहत्तरवां गणतंत्र दिवस। अब हम गणतंत्र दिवस को जो है वो सेलिब्रेट क्यों करते हैं? तो साथियों आपको पता होगा उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में सेशन होता है और उसमें डिमांड की जाती है किसकी, पूर्ण स्वराज की, ठीक है। बट ये जो डिमांड थी ये केवल कांग्रेस मेंबर्स जो उस टाइम पर प्रेजेंट थे उनके सामने की गई थी। तो इसकी जो पब्लिक डिक्लेरेशन थी ना साथियों, वो ऑफिशियली की गई थी 26 जनवरी 1930 को, ठीक है भाई। अब ये जो डिक्लेरेशन थी इसको कांग्रेस वाले लोगों, जो, जो कांग्रेस के जो हेड थे ना, कांग्रेस मेंबर्स जो थे, उन्होंने लोगों को बोला था कि आप इस दिन को सेलिब्रेट करो एज अ इंडिपेंडेंस डे। तो उसी चीज़ की सिग्निफिकेंस को देखते हुए हम 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है भाई। दूसरी बात, अब की बार के जो गणतंत्र दिवस है, पिचहत्तरवां गणतंत्र दिव-, दिवस जो है, उसमें हमारे चीफ गेस्ट कौन है? तो वो हैं इमैनुअल मैक्रों। ये फ्रेंच के क्या हैं, राष्ट्रपति हैं। और इनको अब की बार जो पीएम मोदी साहब हैं वो क्या दे रहे हैं, वो एक राम मंदिर का स्टैचू भी गिफ्ट कर रहे हैं। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट और आप जान लो अब की बार के गणतंत्र दिवस से रिलेटेड, कि अब की बार पहली बार all women tri services contingent की मार्चिंग होगी कहाँ, कर्तव्य पथ पर, जिसका पुराना नाम था राजपथ। ट्राई सर्विसेज से मेरा मतलब है आर्मी, नेवी और एयरफोर्स। आगे बढ़ेंगे, इस क्वेश्चन को देखो, national voters day is celebrated on, तो भाई ये दिवस हम कब मनाते हैं, राष्ट्रीय मतदाता दिवस, तो हम ये मनाते हैं 25 जनवरी को। और ये क्यों मनाते हैं 25 जनवरी को? क्योंकि 25 जनवरी 1950 को ECI, election commission of India, चुनाव आयोग की, चुनाव आयोग का गठन हुआ था। और इसमें साथियों आपको ये पता होना चाहिए कि अब की बार की थीम क्या थी, वो थीम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अब की बार थीम पूछी जाती है अक्सर एग्जाम्स में। तो इस साल के जो वोटर डे है उसकी जो थीम थी वो थी साथियों making every vote count, no voter to left behind. ठीक है, ये अब की बार की थीम थी, making every vote count, no voter left behind. तो थीम आप याद रखिएगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, इसका आर्टिकल 324 में मेंशन है, और ये चुनाव आपके कराता है vice president, president, prime minister, जो लोकसभा के चुनाव होते हैं, राज्यसभा के जो चुनाव होते हैं, स्टेट इलेक्शंस जो होते हैं, ध्यान दीजिएगा, स्टेट इलेक्शन जो है वो स्टेट इलेक्शन कमीशन नहीं कंडक्ट कराता है, स्टेट इलेक्शन कमीशन जो है वो पंचायती राज और म्युनिसिपैलिटीज़ के इलेक्शन जो है वो कंडक्ट कराता है। ठीक है, म्युनिसिपैलिटीज़। 23 जनवरी को हम क्या मनाते हैं? 23 जनवरी को हम मनाते हैं पराक्रम दिवस, पराक्रम दिवस। ये हम मनाते हैं birth anniversary of Subhash Chandra Bose, और 2019 से हम ये सेलिब्रेट कर रहे हैं। 24 जनवरी को साथियों हम नेशनल गर्ल चाइल्ड डे और इंटरनेशनल एजुकेशन डे ये सेलिब्रेट करते हैं। तो ODI cricketer of the year, अब T twenty cricketer of the year, T twenty में किसको मिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर में? तो ये मिला सूर्य कुमार यादव को। और फीमेल में किसको मिला साथियों टी ट्वेंटी? और साथियों T twenty player of the year, player of the year का अवार्ड किसको मिला? तो मेल में ये मिला एस के यादव को। और फीमेल में किसको मिला ये? तो फीमेल में मिला ये हेले मैथ्यूज। ये कहाँ की खिलाड़ी है? वेस्ट इंडीज़ की। और आपको पता होगा वेस्ट इंडीज़ नाम से कोई कंट्री नहीं है, वहाँ ग्रुप ऑफ आइलैंड जो हैं वो एक मिला के कंट्री बनाते हैं वेस्ट इंडीज़, और उसको वो रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो T twenty player of the year का आप नाम याद रखिएगा एस के यादव और हेले मैथ्यूज। अब एक चीज़ और पता होनी चाहिए आपको, एक है साथियों इसके अलावा मेन जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है cricketer of the year award 2023। ये किसको मिला है? तो ये मिला है पैट कमिंस को, जिनकी कैप्टनशिप में, जिनकी कैप्टनसी में अभी ऑस्ट्रेलिया ने वर्ल्ड कप जीता था हाल फिलहाल में ओडीआई वाला। तो पैट कमिंस को ये अवार्ड दिया गया है क्रिकेटर ऑफ द ईयर का अवार्ड। ठीक है, और इसमें इनको कौन सी ट्रॉफी मिलेगी? सर गारफील्ड सोबर ट्रॉफी। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्रिकेटर ऑफ द ईयर ये पूछा जा सकता है आपको एग्जाम में। क्रिकेटर ऑफ द ईयर बने हैं पैट कमिंस मेल में। फीमेल में कौन बनी? तो फीमेल में इंग्लैंड की खिलाड़ी जिनका नाम क्या है, नेट स्कीवियर, तो नाम याद रखिएगा। तो ये चार पांच इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखने चाहिए। रोहित शर्मा जो हैं ये पहले खिलाड़ी बने हैं फिफ्थ पांच बार क्या बनाने वाले, सेंचुरी, किसमें, टी ट्वेंटी में। ठीक है, और ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं जिनका नाम है माइकल स्टार्क, ये आईपीएल की हिस्ट्री में साथियों सबसे महंगे खिलाड़ी बिके हैं 24.75 करोड़ में आईपीएल की हिस्ट्री में। ठीक है, अब आईसीआईसी के बारे में बात कर लेते हैं। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? दुबई में, यूएई दुबई में। इसके स्थापना 1909 में की गई थी और इसके सीईओ जो हैं उनका नाम है जियोफ एल्ड्राइस। ये पूर्व ऑस्ट्रेलियन खिलाड़ी हैं और यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है ग्रेग बार्कले, बार्कले। आगे बढ़ेंगे, इस सवाल को देखो। Apatani belongs to which state which has been given GI tag. अभी अरुणाचल प्रदेश की कई आइटम्स को जीआई टैग मिला है, तो साथियों ये जो चीज़ है ये भी आपकी कहाँ की है, अरुणाचल प्रदेश की। कुछ और नाम आपको याद रखने हैं अरुणाचल प्रदेश से जिनको जीआई टैग मिला है। हालांकि पिछले थर्ड वीक के Current affairs में भी मैंने ये नाम आपको बताए थे, कुछ जैसे आपके गुजरात से थे और कुछ और स्टेट से, वेस्ट बंगाल से थे, तो उनका भी नाम आपको याद रखना है। ठीक है, वो लिस्ट मैंने अपनी Instagram पे भी अपलोड कराई थी, तो वहाँ से भी आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। अरुणाचल प्रदेश के जो आइटम थे जिनको जीआई टैग मिला है, तो वो आइटम कौन कौन से हैं वो आप एक बार देख लीजिएगा। सबसे पहले वहाँ की चाय है जिसका नाम है सिंगफो, सिंगफो फेलप, इसको सिंगफो टी भी बोलते हैं। और एक है साथियों आदि अपोंग, और एक है हनगनायत मिलेट, लास्ट मरुआ अपो। तो ये चार पांच नाम है, ये आप याद रखिएगा। सिंगफो फेलप ये एक तरीके की चाय है, आदि अपोंग, अनगायत मिलेट और मरुआ अपो और अपातानी, ये इनको जीआई टैग मिला है, ये कहाँ से है? अरुणाचल प्रदेश से। और पिछले अभी पिछले वीक के Current affairs में सुंदरबन हनी आपने सुना होगा, ये इसको जीआई टैग दिया गया है, ये कहाँ से? वेस्ट बंगाल से। ठीक है, और जीआई टैग साथियों, जीआई टैग ये किस एक्ट के तहत दिए जाते हैं? तो geographical indication registration and protection act 1999, इसके तहत ये टैग दिए जाते हैं। कोई भी चीज़ जो जहाँ की नेटिव होती है ना, उसकी प्रोटेक्शन करने के लिए ये टैग जो है ये दिए जाते हैं। Next, which company has become the second trillion dollar company? तो दूसरी ट्रिलियन डॉलर कंपनी जो बनी है उसका नाम है माइक्रोसॉफ्ट। पहली कौन सी थी? पहली थी अडोब, अडोब नहीं, एप्पल। पहली एप्पल थी साथियों, ये 2022 में बन गई थी। और अब 2024 में कौन सी बनी है? माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट के जो प्रेसिडेंट और सीईओ हैं उनका नाम सत्या नडेला, हेडक्वार्टर इसके वॉशिंगटन में।
ठीक है, next exercise Desert Knight has been held between which countries? तो ये इन तीनों कंट्रीज के बीच में हुई है साथियों, इंडिया, फ्रांस और यूएई के बीच में। और ये किस टाइप की एक्सरसाइज है? ये एयरफोर्स बेस्ड एक्सरसाइज है। और कहाँ पर हुई है ये? ये हुई है अरेबियन सी में। ठीक है, एक दो एक्सरसाइज और न्यूज़ में थी, उनका नाम बताता हूँ। एक है खंजर, खंजर ये अभी हिमाचल प्रदेश में हुई है। और खंजर जो है साथियों ये किर्गिस्तान और इंडिया के बीच की एक्सरसाइज है। साथियों आपकी आर्मी बेस्ड एक्सरसाइज है। और एक अभी स्पेशल फोर्सेज रिलेटेड एक्सरसाइज हुई थी, किसके बीच में? इंडिया और इजिप्ट के बीच में। इसका नाम क्या है? इसका नाम है एक्सरसाइज साइक्लोन। ठीक है जी। और पिछले वीक में हमने एक एक्सरसाइज पढ़ी थी जिसका नाम था अयुत्था। ये नाम पढ़ के आपको अयोध्या की याद आ रही होगी, तो ये वही चीज़ है, इंडिया और थाईलैंड के बीच में कल्चरल टाइज को स्ट्रॉन्ग करने के लिए ये एक्सरसाइज कराई गई थी, अयोध्या। ठीक है, next, which app has been launch by union government for multilingual education? तो एजुकेशन को मल्टी लैंग्वेजेस में, काफ़ी भाषाओं में बढ़ाने के लिए सरकार ने अभी अनुवादिनी ऐप जो है ये लॉन्च किया है, तो नाम याद रखिएगा। इसमें सरकार क्या करेगी, तो स्कूल और कॉलेज लेवल पर जितनी भी टेक्स्ट बुक होती हैं उनको सरकार सभी भाषाओं में, भाषाएं कौन सी जो कि आठवें शेड्यूल में मेंशन है, बाईस भाषाओं में डिजिटली जो है अवेलेबल कराएगी इनके ऐप पर। ये ए आई पावर्ड ऐप है साथियों आपका, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पावर्ड ऐप, अनुवादिनी ऐप, तो इस पर अपलोड कराएगी। तो यहाँ से आप इनको रेफर कर सकते हैं इन्हीं सभी भाषाओं में। Next, which Indian film has been nominated for ninety six Oscar award? ये जो ऑस्कर अवार्ड होते हैं इनको एक और नाम से जाना जाता है जिनको बोलते हैं एकेडमी अवार्ड्स। ठीक है, तो एकेडमी अवार्ड्स भी इन्हीं को बोला जाता है। लॉस एंजलिस में दिए जाते हैं ये, यूएस में। तो इसमें अभी कौन सी इंडियन फिल्म जो है जिनको, जिसको नॉमिनेट किया गया है, तो वो है टू किल अ टाइगर। ठीक है, और आपको पता होगा दो हज़ार तेईस में दो इंडियन चीज़ों को ऑस्कर अवार्ड मिले थे। एक तो नाटू नाटू सॉन्ग को, नाटू नाटू सॉन्ग, ठीक है, तो इसको मिला था बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग में कैटेगरी में। और एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म में मिला था, शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री फिल्म में, जिसका नाम है एलिफेंट विस्पर्स, इसको डॉक्यूमेंट्री फिल्म में ऑस्कर मिला था। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। Who has been awarded the Bharat Ratna for दो हज़ार चौबीस? तो दो हज़ार चौबीस में भारत रत्न जिसको दिया जा रहा है उनका नाम है कर्पूरी ठाकुर। ये फॉर्मर सीएम थे किसके? बिहार के, और पहले नॉन कांग्रेस पर्सन थे, नॉन कांग्रेस सीएम थे ये, किसके? बिहार के। ठीक है जी, नेक्स्ट। और इसके बारे में एक चीज़ और जान लो, भारत रत्न जो है ये एक साल में मैक्सिमम तीन लोगों को दिया जा सकता है।
ये एक साल में साथियों मैक्सिमम तीन लोगों को दिया जा सकता है। और पद्मा अवार्ड्स जो थे उनकी स्टार्ट स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी, उन्नीस सौ चौवन में ये पहली बार दिए गए थे, ठीक है। Next question ji, who has been awarded the Subhash Chandra Bose disaster management award. अब ये जो अवार्ड है ना साथियों, मैंने आपको बताया था पीछे ही, तेईस जनवरी को हम क्या सेलिब्रेट करते हैं, पराक्रम दिवस। तो उसी दिन जो है ये अवार्ड जो है दिए जाते हैं। तो अब की बार ये अवार्ड दिया गया सिक्सटी पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल को, ठीक है। इन्होंने काफ़ी जो डिज़ास्टर वगैरह आए थे उनमें सहायता की थी, जो अभी आपके उत्तराखंड और इस साइड में आए थे, नेपाल में भी इन्होंने अपनी सर्विस डिलीवर की हैं, तो इस चीज़ को देखते हुए इनको ये अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखो ये एक स्कीम न्यूज़ में थी साथियों, प्रधानमंत्री सूर्य उदय योजना। तो ये स्कीम के बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। इस स्कीम में साथियों क्या कर रहे हैं हम, तो इस स्कीम में हमारे जो पीएम मोदी हैं उनका विजन ये है कि वो एक करोड़ हाउसेस पर सोलर रूफ टॉप पैनल्स जो हैं वो लगाएंगे। इससे जो है दो फायदे होंगे, एक तो इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस जो हैं मिडिल क्लास और लोअर क्लास के लिए वो काफ़ी कम हो जाएंगे, और दूसरी बात जो इंडिया की एनर्जी टारगेट है ना उसको ये मीट कर पाएंगे। अब आपको पता होना चाहिए जो रिन्यूएबल एनर्जी टारगेट है ना इंडिया का, वो कितना है, वो ये है कि साथियों 2030 तक जो इंडिया का टारगेट वो वो है 500 गीगावाट का, कि 500 गीगावाट हमें प्रोड्यूस करना है रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स से 2030 तक, ये इंडिया का टारगेट है। तो इसको देखते हुए कहीं ना कहीं ये स्कीम लाई जा रही है, प्रधानमंत्री सूर्य उदय योजना। Next, where is Bharat Parv being organised by ministry of tourism. तो भारत पर्व मनाया जा रहा है न्यू दिल्ली में। ये क्या होता है बेसिकली, ये pre and post Republic Day से पहले और बाद में जो सेलिब्रेशन होती है ना उनको मार्क करता है ये भारत पर्व। और इसमें बेसिकली क्या होता है, इंडिया के रिच कल्चर को शो किया जाता है। तो ये कहाँ हो रहा है, ये न्यू दिल्ली में हो रहा है। और एक अभी फेस्टिवल मनाया गया साथियों, थाईपुसम, ये भी आपको पता होना चाहिए, ये न्यूज़ में था। थाईपुसम फेस्टिवल है, ये सेलिब्रेट किया है तमिल कम्युनिटी ने, और इसमें ये किसको वर्शिप करते हैं, लॉर्ड मुरुगन। मुरुगन, मुरुगन आपको पता होंगे, ये कौन है, कार्तिकेय, जो कि आपके बेटे हैं लॉर्ड शिवा और पार्वती के, ठीक है। थाईपुसम फेस्टिवल आपको याद रखना है। इसी के साथ दो तीन फेस्टिवल और न्यूज़ में थे। कैमल फेस्टिवल, कैमल फेस्टिवल कहाँ हुआ है, तो कैमल फेस्टिवल हुआ है आपका राजस्थान में, और राजस्थान में भी जगह का नाम आपको पता होना चाहिए, राजस्थान में कौन सी जगह हुआ है ये फेस्टिवल, तो साथियों राजस्थान के बीकानेर में हुआ है ये। और एक था आपका डेजर्ट फेस्टिवल, डेजर्ट फेस्टिवल कहाँ हुआ है, डेजर्ट फेस्टिवल हुआ है आपका जैसलमेर में।
और साथियों अभी यूएन ने ना 2024 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमेलिड्स घोषित किया है, और 2023 को क्या घोषित किया था? इंटरनेशनल ईयर फॉर मिलेट्स। ठीक है, next question, who has been adjudged the international cricket of the year 2023 by BCCI? तो भाई international cricket of the year 2023 का खिताब मिला है शुभमन गिल को। ठीक है, और इनको जो ट्रॉफी दी जाएगी साथियों उसका नाम है पॉली उमरीगर ट्रॉफी। ठीक है, और एक और क्रिकेट से रिलेटेड फैक्ट बताता हूँ, आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सरशिप जो है ये वापस से 5 साल के लिए किसको मिल गया है? टाटा को। ठीक है जी, दीप्ति शर्मा को ये विमेन की कैटेगरी में अवार्ड दिया गया, यही सेम अवार्ड। ठीक है, क्रिकेट ऑफ द ईयर 2023 का। Next, Man Singh is related to which sport? अभी ये हाल फिलहाल में न्यूज़ में थे क्योंकि ये कौन है? मैराथन रनर, और इन्होंने अभी हाल फिलहाल में एशियाई मैराथन चैंपियनशिप जो कि कहाँ हुई थी? हांगकांग में, यहाँ पर गोल्ड मेडल लिया है। तो एग्जाम में पूछा जा सकता है ये नाम मान सिंह जो कि मैराथन रनर है। आगे बढ़ेंगे, who has been honoured with Saudi Arabia's Joyce award 2024? तो ये मिला है आलिया भट्ट को। और सऊदी अरेबिया से रिलेटेड साथियों एक चीज़ बताता हूँ, ये दो हज़ार बाईस में देखो, 2022 में वर्ल्ड कप कतर में था, अर्जेंटीना ने ये जीता था। उसके बाद 26 में होगा, ये होगा 3 कंट्रीज़ में, मैक्सिको, कनाडा और यूएस में। 30 के जो वेन्यू है साथियों वो डिसाइडेड नहीं है, बट 34 के वेन्यू डिसाइड है। ये कहाँ होने वाला है? सऊदी अरेबिया में। और इसलिए आप देख रहे होगे सऊदी अरेबिया में काफ़ी जो फुटबॉल वाला कल्चर है ना जो, वो काफ़ी बढ़ रहा है धीरे धीरे। ठीक है, और इनकी एक नई सिटी है जिसका नाम क्या है? नियोम। नियोम शहर को बसा रही हैं ये। ये क्यों बसा रहे हैं? क्योंकि नियोम सिटी को ये काफ़ी हाईटेक बनाने वाले हैं, क्योंकि ये साथियों अपनी ऑयल डिपेंडेंसी को कम कर रहे हैं। इनकी जो इकोनॉमी पे, इनकी जो इकोनॉमी है ना वो ऑयल पे थ्राइव कर रही है, तो उस चीज़ को ये कम कर रहे हैं क्योंकि इनको पता है कि आने वाले टाइम पे इस चीज़ की जो डिमांड है वो कम होने वाली है। तो इसी चीज़ को देखते हुए ये बाकी जो फील्ड्स हैं उसमें अपने आप को एक्सेल करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे अब। इस क्वेश्चन को देखो, माँ मनी, माँ मनी फेस्टिवल जो है ये कहाँ ऑर्गेनाइज किया गया है? तो ये ऑर्गेनाइज किया गया है लद्दाख में। लद्दाख का ये एथनिक फूड फेस्टिवल है। ठीक है, कुछ और इंपॉर्टेंट फेस्टिवल जो लद्दाख के पूछे जाते हैं, एक है लोसर फेस्टिवल और एक है हेमिस फेस्टिवल। ठीक है, हेमिस से आपको पता होगा, हेमिस नेशनल पार्क, ठीक है, ये भारत का लार्जेस्ट नेशनल पार्क है। ठीक है साथियों, आगे बढ़ेंगे।
इस क्वेश्चन को देखो, where is the world's largest lamp lit. तो अभी वर्ल्ड का सबसे बड़ा दीपक जो है ये कहाँ जलाया गया है? तो ये जलाया गया है अयोध्या में, ठीक है। इसका डायमीटर कितना था? 300 फीट, ठीक है, 300 फीट था इसका डायमीटर। आगे बढ़ेंगे, where will be the tallest Ram temple built. तो सबसे ऊंचा राम टेम्पल कहाँ बनने वाला है? ये बनने वाला है ऑस्ट्रेलिया के शहर पर्थ में। और इसकी ऊंचाई कितनी होगी साथियों? 721 फीट। ऑस्ट्रेलिया के डेजर्ट के नाम आपको पता होने चाहिए, ग्रेट सिम्पसन, ग्रेट जितनी भी चीज़ें हैं वो ऑस्ट्रेलिया में, ग्रेट सिम्पसन, ग्रेट विक्टोरियन, ठीक है, और गिब्सन, फिर ग्रेट बैरियर रीफ आपकी, ये सबसे बड़ी कोरल रीफ है वर्ल्ड में, ये भी आपकी ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, where was the artificial reef project inaugurated to boost fish production. तो भाई फिश प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए आर्टिफिशियल रीफ, अब ये आर्टिफिशियल रीफ क्या होती है साथियों? ये एक स्ट्रक्चर क्रिएट कर दिया जाता है, यहाँ पर रीफ होंगी और रीफ पर आपको पता होगा यहाँ पर जहाँ पर भी आपको कोरल रीफ दिखेंगी ना, वहाँ पर आपकी फिशेस जो हों वो अट्रैक्ट होंगी, क्योंकि वहाँ पर उनको फूड मिलेगा। तो फिश के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए आर्टिफिशियल रीफ क्रिएट कर की जा रही है। और ये कौन सी सरकार क्रिएट कर रही है? ये कर रही है केरला की सरकार, डी ऑप्शन। यहाँ के सीएम है पिनराई विजयन और आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के कौन है? यहाँ के हैं गवर्नर। ये आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा। इस क्वेश्चन को देखो, which country has imposed the death penalty with nitrogen gas for the first time. अब भाई ऐसा करने वाला पहला देश जो बना है वो बना है यूएसए। उन्होंने अभी हाल फिलहाल में एक आदमी को जो है ऐसे डेथ पेनल्टी दी है, ठीक है, मतलब नाइट्रोजन जो है वो उनको इनहेल कराई जाएगी और फिर कुछ देर बाद उनकी क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। तो ऐसा करने वाला पहला देश बना है यूएस। फिलीपींस को अभी हाल फिलहाल में हम क्या दे क्या दे रहे थे? BrahMos, BrahMos supersonic cruise missile. तो ये पता होना चाहिए आपको, ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल जो है ये फिलीपींस को दी जा रही है। और फ्रांस, और फ्रांस का साथियों मैं बता चुका हूँ, यहाँ के जो प्रेसिडेंट है वो चीफ गेस्ट बने हैं अब की बार की रिपब्लिक डे परेड में। तो साथियों ये थे आज के हमारे क्वेश्चन। उम्मीद कर रहे हैं कि आपको क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे। अगर आपको क्वेश्चंस अच्छे लगे और चैनल का कंटेंट आपको पसंद आ रहा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें आप, आपके एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन देखने को मिलता है और हम और भी ऐसी वीडियोज़ आपके लिए ला पाते हैं। कोई भी साथियों आपका सुझाव है उसको आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं अपने साथियों के साथ। इसके, इस लेक्चर के PDF के लिए आप हमारे channel alpha to beta classes को ज्वाइन कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही रखते हैं। जल्दी हम एक और वीडियो के साथ आपके सामने होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपने परिवारजनों के साथ रहें, खुश रहें। जय हिंद।